दर्शकों, वर वधु का विवाह करते समय हमें कई चीज़ों का मिलान करना पड़ता है। उसी के हिसाब से गुण मैत्री गुण देखे जाते हैं कि इनके गुण कितने मिले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं गण की। मनुष्यों की प्रकृति के अनुसार तीन गण होते हैं। तीन प्रकार के गणों में विभाजित किया गया है, जो कि जन्म नक्षत्रों के आधार पर होते हैं। देवता गण, मनुष्य गण और राक्षस गण। देवगण में नक्षत्र जो आते हैं वो हैं अश्वनी, मृगशिरा, रेवती, श्रवण, अनुराधा, स्वाति, हस्त, पुनर्वसु, पुष्य, मृगशिरा। कुल नौ नक्षत्र देवता गण में आते हैं, यानी देवगणों के होते हैं। मनुष्य गण में भरणी, रोहिणी, आर्द्रा, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, पूर्वाषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा, पूर्व भाद्रपद, नौ नक्षत्र मनुष्य गण में आते हैं। राक्षस गण में कृतिका, आश्लेषा, मघा, चित्रा, विशाखा, ज्येष्ठा, मूल, धनिष्ठा, शतभिषा, यह नौ नक्षत्र राक्षस गण में आते हैं। देवता गण में यानी देवगण में जन्म लेने वाले व्यक्ति बड़े ही सतोगुणी होते हैं, सात्विक विचारों के होते हैं। ऐसे जातक बहुत ही दयालु स्वभाव के होते हैं, उदार होते हैं, परोपकार वाले होते हैं, सरल स्वभाव वाले होते हैं और विनयशील होते हैं। हमेशा दूसरों की के कार्य करने के लिए तत्पर रहते हैं। ऐसे लोगों को समाज में मान सम्मान मिलता है। ऐसे जातक आत्मविश्वासी होते हैं, तेजस्वी होते हैं, माता पिता की सेवा करने वाले होते हैं, देशभक्त होते हैं। देवगण जातकों में बहुत सारे गुण पाए जाते हैं, इनमें कोई भी अवगुण नहीं होता। इसीलिए इन जातक को देवपुरुष कहते हैं, यानी देवता माना गया है। मनुष्य गण वाले जातक वाला मनुष्य गण का जातक रजोगुणी स्वभाव का होता है। ऐसा जातक चतुर चालाक होता है, विचारशील होता है, साहसी होता है, हर परिस्थिति में अपने को ढाल सकता है। ऐसे जातक में मिले जुले स्वभाव देखे जाते हैं। ऐसे जातक में कुछ अवगुण भी होते हैं तो कुछ गुण भी होते हैं, लेकिन ऐसे जातक अपना काम निकलवाने में चतुर चालाक होते हैं, स्वाभिमानी होते हैं, धन के प्रति लालच होता है और भौतिक जीवन को पसंद करने वाले होते हैं। ऐसे जातक धनी मानी होते हैं, जनप्रिय होते हैं। ऐसे जातक भी अच्छे स्वभाव वाले होते हैं। मनुष्य गण वाले जातक में देवता वाले भी गुण मिलते हैं और राक्षस गुणों वाले भी मिलते हैं। मनुष्य का गण मनुष्य गण वाला व्यक्ति देवगण वाले से भी विवाह कर सकता है और राक्षस गण वालों से भी विवाह कर सकता है।
तीसरा गण है राक्षस गण। जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि राक्षस गण तमोगुणी जातक होता है। ऐसे जातक में अवगुण बहुत ज़्यादा होते हैं। ऐसा जातक को क्रूर होता है, कठोर होता है, स्वार्थी होता है, चालाक होता है, अपना काम निकलवाने में निपुण होता है, कड़वे वचन बोलने वाला होता है और ऐसा व्यक्ति किसी से भी नहीं डरता, दूसरों की आलोचना करता है और अपने मतलब निकालने के लिए दूसरों को हानि पहुंचाने से भी पीछे नहीं हटता। ऐसे जातकों को ही इसीलिए राक्षस कहा गया है। वैसे जन्म पत्री के आधार पर और भी चीज़ों को देखा जाता है, खाली राक्षस गण से ही नहीं सारी बातें तैयार की जाती, यानी सारा स्वभाव सौ प्रतिशत स्वभाव राक्षस गण के नाम से नहीं जाना जा सकता। जन्म कुंडली में और भी अच्छी बातें होती हैं जिनको देखकर हम देख सकते हैं कि इसमें राक्षस जैसे गुण हैं या नहीं हैं। पर विवाह करते समय देवता और राक्षस गणों का विवाह नहीं हो सकता, यानी देवगण वाला व्यक्ति राक्षस गुणों वाले से विवाह नहीं कर सकता। मनुष्य गण का स्वामी देवगण वाले से भी विवाह कर सकता है और राक्षस गण वाले से भी विवाह कर सकता है। वर वधु का यदि समान गण हो, एक जैसा ही गण हो, तो इन दोनों पति पत्नी में आपस में प्यार रहता है, विचार मिले जुले रहते हैं, विचारों में समानता होती है। देवगण और मनुष्य गण में भी उत्तम प्रीति रहती है। यदि वर का गण देव हो और वधु का मनुष्य हो तो ये भी अच्छा माना गया है, और यदि वर का गण मनुष्य तथा वधु का देव हो तो ये भी बहुत अच्छा होता है। मनुष्य और राक्षस गणों में शत्रुता रहती है, अतः इस आधार पर इनको जीरो गुण मिलता है, जबकि वैसे मनुष्य राक्षस गणों से भी निभा लेते हैं। वर वधु की यदि नाड़ी समान हो और राशियों का स्वामी शुक्र गुरु अथवा बुध हो तो Nadi dosh खत्म हो जाता है। जैसे कि यदि आद्रा नक्षत्र और हस्त नक्षत्र का स्वामी, आद्रा नक्षत्र का स्वामी और हस्त नक्षत्र का स्वामी बुध होता है तो इसे भी Nadi dosh का परिहार हो जाता है। इसी प्रकार मूल व पूर्व भाद्रपद नक्षत्र का भी स्वामी गुरु होता है, इससे भी Nadi dosh का परिहार हो जाता है। जब विवाह करते समय जन्म कुंडली में ये जरूर देखना चाहिए कि वधु का नक्षत्र वर के नक्षत्र से पहले नहीं होना चाहिए, यानी वधु का नक्षत्र वर के नक्षत्र के बाद ही आना चाहिए। जैसे यदि वर का नक्षत्र अश्वनी है तो वधु का भरणी होना चाहिए।